करम सिंह, ऑस्ट्रेलिया। करम खंड की वाणी जोर, तिथै होर न कोई होर। तिथे जोध महाबल सूर, तिन में राम रहा भरपूर। सैंतीसवीं पौड़ी जपजी साहब के। कर्म खंड की वाणी जोर, तिथै जोध महाबल सूर। कर्म खंड की वाणी जोर, जहां पर कृपा होती है, प्रसाद बंटता है, जहां पर अमृत बरसता है, अखंड धारा बहती है मस्ती की, वहां पर बड़ी मनमोहक वाणी का उच्चारण होता है। कर्म खंड की वाणी जोर, जहां पे इनायत बरसती है, उस खंड पे जब हम जाते हैं तो क्या होता है वहां? ऐसी ध्वनि प्रकट होती है, ऐसी वाणी प्रकट होती है जो बड़ी जबरदस्त होती है, ठंडक, आनंद देने वाली, मस्त करने वाली, मोह लेने वाली, तुम्हारे मन को बांध लेने वाली, ऐसा आनंद आता है वहां। ऐसी जोरदार वाणी होती है वहां। बाबा कहते हैं कर्म खंड वो है, वहां से बरसती है इनायत, उस परवरदिगार की कृपा वहां से बरसती है, जिसे बाबा गुरप्रसाद कहते हैं। यहां से उठती है वो धारा और चहुं ओर फैल जाती है। कर्म खंड की वाणी जोर, तिथै होर न कोई होर। बड़ा प्यारा शब्द है।
व्याख्याकार अगर गलती खा जाए तो बोलने वाले का क्या कसूर है? तिथे होर न कोई होर, दो बार शब्द का होर, वहाँ पर कोई दूसरा नहीं होता। और याद रखना, जैसे ही दूसरा नहीं रहेगा अद्वैत, तिथे होर ना कोई होर, तुम अकेले रह जाओगे। वहीं बरसेगी वो इनायत, वहीं मिलेगा आपको गुरु प्रसाद। गुरु के भीतर से बरसता हुआ वो अमृत का खजाना तुम्हारे ऊपर भी बरसेगा जब तुम अकेले वहाँ पहुंचोगे। और जो भी पहुँचता है वहाँ अकेला पहुँचता है। और हम अपने संस्कार डालते हैं बहुगिणत होने के, एक से दो संख्या बढ़ाओ। मन का डर संख्याओं को बढ़ाने का जन्म देता है। संख्याएँ बढ़ाओ, जितनी संख्याएँ बढ़ाओगे उतने ही तुम अपने आप को बलशाली समझोगे। लेकिन बाबा तो इससे बिल्कुल उल्टी बात कहते हैं। तिथे होर ना कोई होर, वहाँ कोई दूसरा जा भी नहीं सकता। एक अकेला होता है वहाँ तुम अकेले होते हो, दूसरा कोई नहीं होता। तिथे जोध महाबल सूर, वहाँ सूर में हो जाते हैं, महाबली होते हैं, योद्धा होते हैं। तिथे योध महाबल सूर। अब इन शब्दों को ध्यान से समझिएगा। जो योद्धा बनेगा विकारों को जीतने के उपरांत, वह योद्धा असल होता है।
लड़ाई करने वाला और लड़ाई कर कर जीतने वाला योद्धा नहीं होता। योद्धा होता है अपने मनों के विकारों से लड़कर जीतने वाला, अपने विकारों पर विजय प्राप्त करने वाला योद्धा। विकारों से युद्ध करो, अपनी भाषा में कहते हैं बाबा। तिथे योध महाबल, और जिसके भीतर महाबल होगा, जो इतना अत्यंत बली होगा कि उसका प्रभाव सभी विकारों से ऊपर होगा, वही जीत पाएगा। सूर, वही सूरमा होगा। योद्धा ही महाबली होगा और योद्धा ही सूरमा होगा। कर्म खंड की वाणी जोर, वहां पर ओंकार की उस अमृतमय वाणी का संचार हो रहा है। निशानी तिथे होर ना कोई होर, वहां तुम अकेले होते हो, अकेले ही होना पड़ेगा। वहां पहुंचने के लिए अकेला होना पड़ता है। जैसे ही तुम दो हुए और जैसे ही तुम तीन हुए या संख्या में ज्यादा हुए तो तुम उसे खो दिया। जैसे ही तुम अकेले हुए वहीं पहुंच गए जहां तुम अकेले होकर ही जा सकते हो। तिथे होर न कोई होर, वहां पर दूसरा कोई नहीं होता, एक ही होता है, तुम ही होते हो। जो वहां पहुंच गया वो ही होता है, दूसरा कोई नहीं होता। दूसरा झगड़ा पैदा करता है। तिथे जोध महाबल सूर, सभी वासनाओं को हराकर जब तुम योद्धा हो जाते हो, महाबली हो जाते हो, सूर में हो जाते हो, बाहर के शत्रुओं को पराजित करके, उनके साथ युद्ध करके, युद्ध में जीत जाना सूर होने का प्रमाण नहीं, सूरमा होने का प्रमाण नहीं। बाहर के शत्रुओं पर विजय प्राप्त कर लेना ये साबित नहीं करता कि तुम सूर में हो। इसलिए महावीर ने कोई लड़ाई नहीं लड़ी। वर्धमान महावीर चौबीसवें तीर्थंकर जैन धर्म के, उन्होंने कोई लड़ाई नहीं लड़ी, कोई युद्ध नहीं जीता, लेकिन उन्हें खिताब दिया गया महावीर। मुश्किल से कठिन से कठिनतम लड़ाई लड़ने वाला और उस पर विजय प्राप्त करने वाला, केवली को प्राप्त करने वाला, कैवल्य को प्राप्त करने वाला, वह जो अपने विकारों, अपनी त्रुटियों, अपनी वासना को जीत लिया, वह महावीर। उससे बड़ा महावीर कोई हो नहीं सकता। कितनी सत्यता है इन शब्दों में बाबा के, या आप भली भांति जानते हैं। तो रोज मेरे पास कमेंट्स आते हैं, बाबा काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, इसके ऊपर विजय प्राप्त कर ली, आज उनचालीस दिन हो गए। पर भाई जो गिन ही रहा है उसने तो विजय प्राप्त नहीं की। मेरे एक मित्र थे, रोजाना के पियक्कड़। मैंने कहा छोड़ दे, क्या पड़ा है, अरे इससे बड़ी शराब है, वो पी ले। नहीं माना। एक दिन सुबह सुबह मेरे पास आया, रात ज्यादा पी ली थी, उल्टियां लग गई, हॉस्पिटल में भर्ती कराना पड़ा। मेरे पास आया, कहता अब छोड़ दी मैंने, मैंने शराब छोड़ दी, एक दो तीन कान खींचने लगा, इसके बाद मैं कभी शराब नहीं पीऊंगा। मैंने कहा बहुत अच्छा किया, मैं तो रोज कहता था। नहीं बस इसके बाद नहीं पीऊंगा। और सांझ मैंने देखा उसके कदम मैखाने की तरफ ही चले जा रहे थे।
अब तुम समझ लो कि बाबा किस तरफ इंगित कर रहा है। छोटे से नशे के लिए सुबह की बात भूल गया, हॉस्पिटल में दाखिल हुआ, डेक्सट्रोज की बोतलें चढ़ानी पड़ी दस परसेंट की, उल्टी पे उल्टी, बुरे हाल, कानों को हाथ लगा रहा है, नहीं पीऊंगा इसके बाद। और शाम को फिर तुम्हारा कसूर नहीं, कोई कसूर नहीं तुम्हारा, क्योंकि बड़ा आनंद तुम्हें मिलता नहीं। छोटे आनंद की तलाश ही करोगे। हीरे जवाहरात कहीं नजर ना आते हो तो कंकड़ पत्थर ही तो चुगोगे, और करोगे क्या? लेकिन हीरे तुम्हें मिलते नहीं, इसका अर्थ ये नहीं होता कि हीरे होते नहीं। ये बात समझ लेना, हीरे होते हैं, तुम्हें नहीं मिले बस। इसलिए मैं कहता हूं नास्तिक और आस्तिक दोनों को हीरे नहीं मिले। और बड़े मजे की बात है, हम लेवल कुछ और लगा देते हैं। जैसे मवाद भरे फोड़े के ऊपर हम चेपी लगा लेते हैं काट के, कल्याणकारी मलहम की। मैं नास्तिकों से कहता हूं कि आप कायर हो, या बुद्धू हो, या ना समझ हो, कुछ तो हो, क्योंकि आस्तिक होना तो बड़े से बड़ा सौभाग्य भी है और बड़े से बड़ा उसका प्रसाद भी है, गुर प्रसाद, जिसने वो एक ओंकार का रस पी लिया, गुर प्रसाद से ही मिलता है और महाभाग्यशाली होता है वो।
तो नास्तिक को खुद भी नहीं पता होता कि मैं नास्तिक हूँ क्यों। नास्तिक एक दृष्टि में नहीं, सभी दृष्टियों में चार्वाक का दूसरा रूप ही होता है। ऋणम कृत्वा घृतम पीवेत, यदा जीवेत सुखी जीवेत, भस्मभूतस्य देहस्य पुनर्आगमनम कुतः। खाओ पियो मौज करो, कर्ज उठा लो घी पियो, ना कर्ज लेने वाला बचेगा ना कर्ज देने वाला बचेगा। कभी किसी को जलने के उपरांत देहधारी को वापस आते देखा है किसी ने? बड़ा सुंदर तर्क। चार वाकों का, चार्वाक किसी व्यक्ति का नाम नहीं था, मैं आपसे समझा दूँ। जो नास्तिक है वो चार्वाक है। आधी दुनिया आज चार्वाक है, खाओ पियो मौज करो, यही जीवन है बस। और इसीलिए इस्लाम और ईसाइयत ने तो ये सिद्धांत ही बना दिया जीवन का, खाओ पियो करो आनंद मौज मारो। भस्मभूतस्य देहस्य पुनरागमन कुतः। जब मर जाओगे, दफन हो जाओगे, कभी फिर किसी ने वो चेहरा आते देखा है दोबारा लौट कर? नहीं आएगा। सभी नास्तिक चार्वाक हैं। नास्तिकों में डिफरेंशिएशन करने की चेष्टा मत करना, नास्तिक एक ही तरह के होते हैं। और यह भी ध्यान रखना, नास्तिक होता क्यों है व्यक्ति? शायद आज तक आपने, आपके किसी संत महात्मा ने नास्तिक की सही सही परिभाषा दी नहीं होगी, क्योंकि महावीर होना इतना मुश्किल है कि नास्तिक ही हो जाओ, हमने लेना क्या है? इन विकारों को तो हम पारसमणि समझते हैं, इनको छाती से लगाए घूमते हैं। ये भी भोग लें, ये भी भोग लें।
ऋणम कृत्वा घृतम पीबेत, खाओ पियो मौज उड़ाओ, जिंदगी का सिद्धांत बना लो। जो एक बार चला गया दूसरी बार आता नहीं। और दो धर्मों ने तो ये पक्का पक्का कर दिया, इस्लाम ने और ईसाइयत ने, इसलिए दफन कर देते हैं, जलाते हैं, क्योंकि क्यामत के दिन खुदा आएगा, इन्हें जगाएगा, इनसे हिसाब मांगेगा। भला तब तक आदमी को याद भी रहेगा मैंने क्या किया था। आज इकतीस तारीख है, तीन तारीख को आपने कौन सी सब्जी खाई थी सुबह बतलाओ, क्या हिसाब खाक दोगे तुम परमात्मा को? नास्तिक डरपोक है। नास्तिक वह जो मरने से डरता है, और आस्तिक भी झूठा है। आस्तिक भी मरने से डरता है। महावीर ना आस्तिक है ना नास्तिक है। महावीर तो इन दोनों से परे हैं। कैवल्य एक, बस कैवल्य में ठहरे हुए महावीर ना नास्तिक है ना आस्तिक है, दोनों से पार। तुम इन विकारों पर विजय प्राप्त नहीं कर सकते, और जब हार जाते हो तो फिर तुम कह देते हो विकारों पर विजय प्राप्त करने का अर्थ भी क्या है? ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, खाओ पियो मौज करो, जिंदगी एक बार मिली है, दूसरी बार जिंदगी मिलती ही नहीं। और देखिए, जो लोग कहते हैं कि जिंदगी एक बार मिलती है, वो भी अपने अनुभव से नहीं कहते हैं। और जो लोग ये आज पी एल आर कर रहे हैं, पास्ट लाइफ रिग्रेशन, कि जिस दिन ईमानदार हो जाएँगे, आत्मा का बल इनमें जागृत होगा, उसने सारे समाज से क्षमा मांगे। भयंकर भूल हुई, हमने जाना ना था जो हम बोल दिया, प्रीच किया, किसी कारण से किया होगा, लोभवश किया होगा, मान सम्मान हेतु किया होगा। अक्सर सारे धर्मों के प्रीचर, उनके पीछे कोई ना कोई प्रयोजन हुआ करता है। निष्प्रयोजन कोई भी नहीं प्रीच करता है। कौन करता है? इसलिए तो जखाई मारते मारते आज फीसेस लागू करते हैं। इतनी एंट्रेंस फीस देनी पड़ेगी, इतने दिन सीखना है तो इतना, इतने दिन सीखना है तो इतना। ये मात्र प्रीचर्स हैं, और प्रीचर्स तो टीचर होते हैं, और टीचर तो अपना मुआवजा मांगेगा ही, गुरु मुआवजा नहीं मांगेगा। गुरु ने जो आपको दिया उसके बदले में आपसे एक ही मांग करता है गुरु दक्षिणा के रूप में, जो दिया तुमने जला लिया, मेरे दिए से दिया जला लिया तुमने, उससे कोई और दीपक प्रज्वलित कर देना, यही मेरी गुरु दक्षिणा है। किसी और के जीवन में बहार आ जाए, किसी और के जीवन में बसंत छा जाए, किसी और के जीवन से ये नासूर दुख का हट जाए, यही मेरी गुरु दक्षिणा है। और जो फीस लेता हो, ध्यान रखना, वह गुरु है ही नहीं। कर्मखंड की वाणी जोर, वहां पर बड़ी जोरदार वाणी हो रही है, बड़ी मधुर है, बड़ी शीतल है। देखा होगा आपने। अनहद नाद का स्वाद जिसने चखा वो बड़ी दूर से चखा। जहां से जिस तल के ऊपर बैठे तुम अनहद नाद का आवाज सुन रहे हो, वह बहुत दूर है। जैसे जैसे इसके करीब जाओगे तैसे तैसे पाओगे इसमें बड़ी अथाह सुगंध भरी पड़ी है, अथाह मस्ती भी भरी पड़ी है।
ऐसी खुमारी कभी पाई ना थी, कभी सुनी ना थी, कभी देखी ना थी। ऐसा आनंद मानोगे जो गूँगा गुड़ खाई के कहे कौन मुख स्वाद, उसका वर्णन न कर पाओगे। जीवा नहीं है जिससे व्याख्यान कर सके वह कैसा है, और फिर भी आप पूछे चले जाते हो। गुरु कहता है नहीं बतला सकेंगे, इज नॉन प्रिडिक्टेबल। आप कहते हो बताओ तो, कुछ इशारा ही कर दो, कुछ तो बताओ, क्या पी लिया तुमने, क्या हुआ? लेकिन गुरु आँखों में अश्कों की धाराएँ लिए आपसे मुखातिब होना चाहता हुआ हो नहीं पाता। गुरु उसको वर्णित कर ही नहीं पाता जो उसने देखा, जो उसने चखा, जो उसने पिया, वह वर्णित हो ही नहीं सकता। एक दूजी बो लख होए तो लख होवे लख बीस, लख लख गेड़ा आखई तो एक नाम जगदीश। एक जीव से उसका वर्णन हो जाएगा ना, ना एक ना दो, ना लाख ना बीस लाख, और लाख लाख बार बीस बीस लाख जीवों से उसका आप गुणगान करोगे तो भी यू कैन नॉट डिस्क्राइब. वह किसी परिभाषा में बंधता नहीं। बियॉन्ड एनी डेफिनेशन, तुम्हारी किसी भी भाषा के भीतर उसकी परिभाषा आती नहीं। अवर्णनीय है, अनप्रेडिक्टेबल। बीस लाख एक दूजी बो लख होए तो लख होवे लख बीस, लख लख गेड़ा आखई ता एक नाम जगदीश। क्या करोगे?
नहीं बतलाया जा सकता। फिर भी तुम कहते हो कुछ तो बतलाओ, हम मरे जा रहे हैं दुख और पीड़ा से। ये मवाद से भरा हुआ फोड़ा दिन भर रात हमें चैन नहीं लेने देता। रातों की नींद छीन ली, दिन का करार छीन लिया। वो क्या है जो तुमने पाया? आंखों से तो लगता है कि तुमने कुछ जाम ऐसा पी लिया जो विलक्षण था। वाणी से तो लगता है कि जब वाणी कहीं ऐसे तत्व से टकरा के आती है जिसका गुणगान, जिसका व्याख्यान हो नहीं सकता, लेकिन फिर भी कुछ तो बताओ। और गुरु बोलता है और जानता है, बता ना पाऊंगा, बोलता है, मजबूरी है, क्या करे। छिटक छिटक जाता है वो आनंद और मस्ती की धारा, जैसे लावण्य किसी सुंदर व्यक्ति के नाइन नक्श से छलकता है लावण्य। वह छुपाए छुप नहीं सकता। कर्म खंड की वाणी जोर, तिथै होर न कोई होर, तिथै जोध महाबल सूर। योद्धा हो जाओगे। कोई यहां लड़ाई नहीं लड़नी है। महावीर बिना लड़ाई लड़े हो जाते हैं। क्या है इसके भीतर का तथ्य? महावीर महावीर क्यों हो जाते हैं बिना लड़ाई लड़े? छोटी सी बात है। हीरो पायो गांठ गठे आयो, और जिसको हीरा मिल जाता है वो गांठ में हीरा बांधेगा, कंकड़ पत्थर बांधेगा, हीरा बांधेगा। यही है पीछे का राज। जिसको हीरा मिल गया वह बिना युद्ध लड़े योद्धा हो गया, वह वीर हो गया, वह विजेता हो गया।
महाबल सूर, महाबली हो गया। उससे बड़ा बली कौन और उससे बड़ा सूरमा कौन जो टकरा गया। यहाँ पहाड़ों से टकराने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ किसी से भी टकराने की आवश्यकता नहीं। इसलिए मैं कहता हूं किसी भी वासना के साथ लड़ो मत, तुम खुद छिटक जाओ, तुम खुद बिदक जाओ, तुम अपने आप को हटा लो। भला आग जलती है और तुम आग से लड़ते हो, क्या करते हो? उस संकट की घड़ी में भयंकर आग की लपटें उठ रही हैं, सारी मंजिलें धू धू करके जल रही हैं, तो क्या करोगे? इतनी जल्दी फायर ब्रिगेड तो आएगा ना, तो क्या करोगे? अपने आप को जुदा कर लोगे, अपने आप को उस आग से अलग कर लोगे। इसे ही मैं कहता हूं चैनल बदल लो या हट जाओ, उस स्थान से हट जाओ जहां आग लगी है। और जैसे ही तुम उस स्थान से हट जाओगे जहां आग लगी है, शीतलता का आभास होगा, खुमारी भीतर की नैनों से झलकेगी, जुबान से बरसेगा अमृत, गगन मंडल से बरसेगा वो आनंद का सागर। तिथे जोध महाबल सूर, ऐसे सूर में बनना। लड़ाई के क्षेत्र में जीतने का कोई अर्थ नहीं। या किससे जीतोगे, क्या जीतोगे, कौन है जीतने वाला, कौन है हारने वाला, एक ही तो है। यही तो बाबा बताते हैं, तिथे होर ना कोई होर, वह दूसरा कोई नहीं होता। जहां कर्म खंड में तुमने प्रवेश कर लिया, जहां इनायत है, जहां उसकी कृपा बरसती है परवरदिगार की। रहमत कह दूंगा साफ हशर में पूछेगा गर खुदा, कह दूंगा साफ हशर में पूछेगा गर खुदा, लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे।
उस रहीम के पास पहुँच जाओ, आपके सभी गुनाह माफ हो जाते। बड़ी प्यारी बात है। मुझसे कुछ मुसलमान मित्र पूछ लेते हैं, बाबा ये खुदा न्यायकारी है, फिर लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे, ये क्या है? ये इस कर्म खंड में जो पहुँच जाता है उस पे रहमत बरस जाती है। ये ये है, अगर समझना हो तो इन शब्दों को समझ लो। आपके लाखों करोड़ों गुनाह माफ हो जाएँगे। आप इस कर्म खंड में प्रवेश करो, इस दागों को धोने की चेष्टा मत करो, आचरणों को साधने की चेष्टा मत करो। बाबा आपको हीरा दे रहे हैं। कंकड़ों पत्थरों से मत खेलो, बाबा आपको हीरों की माला दे रहे हैं। मुट्ठी बांधे बांधे जुग बीत गए, तुम्हें चैन नहीं आता, करार नहीं आता। ये माटी के कंकड़ पत्थर लिए छाती से चिपकाए फिर रहे हो, लेकिन सुख तो नहीं आता, दुखी रहते हो। न दिन में चैन आता है, न रात को नींद आती है। एक पल जैसे एक जुग बीता, एक पल जैसे एक जुग बीता, जुग बीते मोहे नींद ना आई। पूछो न कैसे मैंने रैन बिताई, पूछो न कैसे मैंने रैन बिताई।
दिन रैन कष्टों से भरी हुई जिंदगी, न दिन को करार न रात को नींद। जुगों जुगों से तुम इस दुख को साथ लिए, नासूर को साथ लिए फिर रहे हो, लेकिन तुम्हें चैन नहीं आता, लेकिन तुम्हें करार नहीं आता। क्या है कारण? कारण यह है कि जो मुट्ठी में तुम लिए फिरते हो वो हीरा नहीं, कंकड़ पत्थर हैं, चुभते हैं। यही दुख है। लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे, बड़ा बली है वो। कर्मखंड की बाणी जोर, वहां है कर्मखंड की बाणी में इतना जोर है। लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे। माफ हो जाओगे तुम। यहां कोई हिसाब काम नहीं करता, यहां दो और दो चार नहीं होते, यहां दो और दो शून्य भी होते हैं। यहां हिसाब काम नहीं करता, यहां पूर्ण में से पूर्ण निकाल लो तो पूर्ण ही बचता है। खोपड़ी गड़बड़ा जाए जहां जाकर, वो है कर्मखंड, जहां तुम्हारा खोपड़ी का सारा भेजा छिटक पड़े बाहर, खोपड़ी की सारी सियानप लुट पिट जाए, संज्ञा शून्य हो जाओ, वो है कर्मखंड, जहां उसकी रहमत बरसती है हर पल। फिर तुम कह पाते हो, हशर में पूछेगा घर खुदा, कोई बात नहीं, लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे, बस उस कर्म खंड में प्रवेश कर जाओ। कोई विधि अपनाने की आवश्यकता नहीं है। छोड़ो सब विधियों को, सब बकवास। तुम्हारे ओंकार के जाप, तुम्हारी सारी विधियां ठगों की पॉलिसी से। बाबा बताते हैं तुम्हें असली विधि।
अगर उसकी रहमत चाहते हो, गुनाहों की माफी चाहते हो, तुम्हारे कर्मों का जो हशर होना है वो अगर ईश्वर पूछेगा तो तुम्हारे पास जवाब होगा, लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे और कर्म खंड में प्रवेश कर जाओ, तो फिर तुम ये बात कहने को योग्य हो जाओ। कर्म खंड की वाणी जोर बड़ी जबरदस्त वाणी है वहां की, बड़ी जबरदस्त कृपा है वहां की, बड़ा मधुर संगत से युक्त आभा मंडल चारों तरफ सुगंधमान, वहां के वातावरण का वर्णन करना अनप्रिडिक्टेबल, अवर्णनीय है वहां की स्थिति। तिथे होर ना कोई होर, लेकिन ये शर्त है जब तक तुम ज्यादा हो एक से, अद्वैत में नहीं हो जब तक दो हो, तब तक तुम वहां नहीं पहुंचोगे। और जब तुम वहां पहुंचोगे तुम पाओगे और दूसरा कोई है ही नहीं, एक ही है, उसे नाम कुछ भी दे दो। कर्म खंड की वाणी जोर, बड़ी जबरदस्त वाणी है, जोर की वाणी है। इतना प्यारा संगीत उमड़ता है, तुम्हारा भीतर का प्राण हिल जाता है। ऐसा आनंद कभी सोचा ना था, कभी पढ़ा ना था, कभी स्वप्न में भी ऐसी तो कल्पना भी नहीं की थी। इतना मीठा, इतना आनंददायक, इतनी खुमारी से युक्त, इतनी सुरती से समाया हुआ, उसका वर्णन नहीं हो सकता। तिथे होर न कोई होर, वहां पर दूसरा कोई नहीं है, तुम ही हो। और मिलता ही तब है जब तुम एक अकेले जाते हो, दूसरा साथ ना कभी कोई पहुंचा है, ना कभी कोई साथ पहुंच सकेगा। अद्वैत में आ जाओ।
के लक्षण, वहाँ पर पहुँचने के बाद के लक्षण, जैसे ही तुम अद्वैत में विचरण किए तुम वहाँ पहुँचे। तिथ जोध महाबल सूर, वहाँ सभी वासनाओं को जीत कर, सभी वासनाओं को जीत कर, क्यों जीत लिया तुम्हें? कंकड़ों पत्थरों को जीतने की आवश्यकता होती है क्या? जगह जगह बिखरे पड़े हैं, उनको तो हटाना पड़ता है। काम के तो हीरे मोती जवाहरात लाल माणिक्य, यह है काम के हीरे जवाहरातों को प्राप्त करना होता है। और जैसे ही हीरे जवाहरातों से तुम्हारी मुट्ठियाँ भर गईं तो फिर तुम्हें कहना ना पड़ेगा छोड़ दूँ इन कंकड़ पत्थरों को। जो कहता है कि छोड़ दिए मैंने कंकड़ पत्थर, समझ लो उसको हीरे तो नहीं मिले, कंकड़ पत्थर छोड़ दिए होंगे। जो कहते हैं हमने लात मार दी आईएएस की डिग्री को, बड़े जज थे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के, लात मार दी, समझो लात मारी नहीं, क्योंकि जिसको हीरे मिले वो कहेगा मैंने कंकड़ पत्थर छोड़े। जिसको हीरे मिले वो कहेगा मैंने कंकड़ पत्थर छोड़े। जिसने आईएएस की डिग्री छोड़कर आपको प्रवचन किया, स्पष्ट है कि उसे हीरा नहीं मिला। वे लोग तख्ती के ऊपर लिखवाए रहते हैं पूर्व आईएएस, अभी चिपटे हुए हैं, छोड़ा कहाँ, अभी पट्टिका के ऊपर दर्ज है पूर्व। यहाँ तो आईएएस की बात छोड़ो, पुजारी तक लिख देते हैं भूतपूर्व पुजारी। हाँ दोगे, अरे कभी पूजा की होगी, पूजा भी कभी भूतपूर्व होती है, पुजारी भी कभी भूतपूर्व होता है। कभी पूजा की होगी, कभी हृदय पूजा से भर गया होगा, कभी हृदय में ये श्रेष्ठतम भाव उपजा होगा कि इस, इसकी पूजा करूँ, इस विराट की पूजा करूँ। लेकिन जब उमड़ा था तब उमड़ा था, आज काहे लिख रहे हो पट्टिका के ऊपर भूत भूतपूर्व पुजारी। हद हो गई।
ध्यान रखना, जो छोड़कर लिखवा दे, खुदवा दे, बाहर पट्टिकाओं के ऊपर भूतपूर्व आईएएस, भूतपूर्व सुप्रीम कोर्ट के जज, भूतपूर्व प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, समझना कंकड़ पत्थर तो छोड़ दिए, छुड़वा लिए गए। वक्त ने, परिस्थितियों ने, ज्यादा लोभ ने, कोई भी कारण रहा, मान सम्मान की प्राप्ति हेतु कोई भी कारण रहा हो, लेकिन पक्का है कि हीरे नहीं मिले। जिसे हीरे मिल जाते हैं वो कभी अपनी पहचान ऐसे नहीं दिया करता जिसने कंकड़ पत्थर छोड़े। मैं वो हूं। हंसोगे तो हंसने वाली बात भी है। कभी अपनी परिचय आपने ऐसा दिया कि मैं मलमूत्र त्याग के आया? कभी दिया? वो त्याग नहीं योग्य था। आईएएस की डिग्री छोड़नी ना पड़े, मलमूत्र की तरह त्याज्य हो जाए, त्याग दिया जाए। क्यों? हीरो पायो गांठ गठे आयो। सो आप लड़ाई लड़के योद्धा नहीं बनोगे, ऐसा नहीं कह रहे हैं बाबा। तिथे जोध महाबल सूर, आप अपने बल का प्रदर्शन करके महाबली नहीं बनोगे। आप अपने सूरमेपन का प्रदर्शन करके सूरमे नहीं कहलाओगे। वरन तुच्छ को छोड़कर विराट जिसने पा लिया, वह योद्धा, वह महाबली, वह ही सूरमा। कर्मखंड की वाणी जोर, तिथे होर न कोई होर, तिथे जोध महाबल सूर, तिन में राम रहा भरपूर। बड़ा प्यारा शब्द है। जब कोई ऐसी अवस्था में पहुंचेगा तो पाएगा कि कण कण में राम है, कण कण ही राम है। हर जर्रे में तेरी रोशनाई देखी।
वह सत्य बोलेगा, वह जो कहेगा सत्य होगा। हर कण में तेरी रोशनाई है, जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है, हर जर्रे में तू ही तो रूबरू है। वो सदा ही उसके रूबरू रहता है। तिथै जोध महाबल सूर, तन में राम रहा भरपूर, भरपूर। कोई स्थान ऐसा नहीं जो उससे खाली हो, जहां वो पहुंच जाता है। जिधर देखता हूं उधर तू ही तू है। तिन में राम रहा भरपूर, तिथै सीतो सीता महिमा माह। तुम्हारे मन को लीन होना पड़ता है वहां। उसकी इतनी बड़ी महिमा है कि तुम्हारे मन को पता ही नहीं चलता किस वक्त खींच लिया गया वो किसी विशाल चुंबक के द्वारा। तिथै सीतो सीता महिमा माह, उसकी महिमा के भीतर, उस महत्व के भीतर आपका शूद्र मन सरेंडर कर देगा। सरेंडर करना नहीं पड़ता जैसे तुम करते हो, वहां जाकर सरेंडर करना पड़ता है, करना नहीं होता, वहां जाकर सरेंडर करना पड़ता है, हो जाता है। तुम लाख चाहो कि समर्पण ना करूं, लेकिन एक अज्ञात शक्ति चुंबक की तरह तुम अपनी तरफ खींच लेते। तिथै सीतो सीता महिमा माह, उसकी महिमा के भीतर तुम्हारा मन लीन हो जाता है। क्या करोगे? उसकी महिमा का विलक्षण दृश्य देखने के अतिरिक्त तुम करोगे क्या? उसमें लीन हो जाएगा तुम्हारा मन। ऐसे लीन होता है मन, ऐसे लीन नहीं होता कि तुम ध्यान में बैठ गए, मन लीन हो गया, घंटी दो घंटे की घड़ी दो घड़ी, ऐसा मन लीन नहीं होता। वह तो पक्का ही लीन हो जाता है। मन गया तो गया।
तिथे सीतो सीता महिमा माँ ताके रूप न वरना जा। क्या बताऊं, बाबा कहते हैं क्या बताऊं, उसका अलौकिक रूप कैसे व्याख्यान करूं उसकी महिमा का, कैसे गुणगान करूं उसकी महिमा का, कैसे बखान करूं उसकी दिव्यता का। ताके रूप न वरने जा। उसका रूप ऐसा कि तुम्हारे शब्द वर्णन करने में बिल्कुल ही असमर्थ हैं, पंगु हैं, लकवा मार जाता है तुम्हारे शब्दों को। उसकी महिमा का गुणगान करते हुए। ऐसी है उसकी महिमा। किसकी? कर्म खंड की। अगर अपने गुनाह कह दूंगा साफ हशर में पूछेगा गर खुदा, अगर अपने सारे गुनाह माफ करने हैं, करवाने हैं, तो उस कर्म खंड में प्रवेश कर जाइए। कह दूंगा साफ हशर में पूछेगा गर खुदा, लाखों गुनाह किए तेरी रहमत के जोर पे। धन्यवाद।